आलिपूर डिस्टिक ब्लोक कालचिनी गारोपड़ा गराम पंचायत के आंत्रगत गरववती एवंग प्रस्तुती माओं को जननी सुरक्षा कार्यकरम एवंग जननी सुरक्षा योजना का सही लाब नहीं मिल रहा है रंजना डूंग डूंग इनी में से एक है आईए देखते हैं इनका हाल जनन के सन अलक छोवाकर नॉर्मल रहे कि सीजर अलक डॉक्टर आया नर्समन के सन बेवार करत रहे हैं चेंग द्वर्मल के आयग था ऑनवर महिर हैं डख अहरे हैं अलक लोग चेंगार्या डीलिभरी मही गलक है यिलहना कर सिर्थे नसे दनायशं हों में का में लेके गलां गाड़ी कहांचे दे रहे हैं? लोठा बरीकर गाड़ी कोनो पैसा ले ले गाड़ी आला? 800 रुपे ले ले रंजना डूंग डूंग एक ट्रैवल फरिवार की महीला है पती मजदूरी करते हैं और रंजना घर गरिष्थी का काम करती है जनवरी 2016 को चब रंजना का प्रसो पीड़ा होता है तब फोन कर निश्चयान एम्बूलेंस बुलाया जाता है ब्लोक प्रैमरी हेल्थ सेंटर उत्तर लोठा वाड़ी में उसे भर्ती किया जाता है लेवर रूम में घंटों तक डिलिवरी ना होने पर उसे आलिपूर दुआर डिस्टिक रैफर किया जाता है ड्रैवर के सलहा पर उन्होंने प्रैबेट नर्सिंग होम में भर्ती कराया गया परिवार वालों को डर था सरकारी होस्पिटल से क्यूंकि रंजना के साथ बीपिएस्ची भी ठीक ब्रताव नहीं किया था कर्च चुकाना तब ही संब्सक्राइब कर्च कर्च चुका पाए उसने कहा है कर्च चुकाना तब ही संबव है जब आशिक का पिता चाबगान से काम करते हुए रिटायर हो जाएं एवंग चमा पी एप एवंग ग्रेजुटी पैसा मिले तब ही वा कर्च को चुका पाएंगे जेबरा चोबा घरे लेगे आला उस अपता में क्यों आसा दिदी, एनेम दिदी या आईसी दिए सलामन के वहर घरे आउत रहें पूछेक लेके सनाहिस के के वीडियो देख रहें दर्शकों से फ्राथना है कि जननी सुरक्षा योजना इंप्लेमेंट हो एम्बुलेंस का अतिरिक्त पैसा ना लिया जाए ग्रभवती एवंग सिसु का सही बेहवार किया जाए स्वास्त कर्मियों के द्वारा कोल करें CMOH आलिपूरद्वार 94-7560-7562 नंबर पे मैं हरियर नागबंसी आलिपूरद्वार से इंडिया आनहट के लिए